Hello viewers, welcome back to channel Abhishek Eduworld. आज के इस वीडियो में हम क्लास 11th English literature का first lesson The Portrait of a Lady written by Khushwant Singh के short answers को डील करेंगे। शॉर्ट आंसर्स टाइप क्वेश्चंस लिखा हुआ है यहाँ पे, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। 1 2 3 4 5, 5 क्वेश्चंस हैं इसमें। इसका मैंने, अ, रिटन आंसर यहाँ पे लिखा हुआ है जिसको मैं डिस्क्राइब कर रहा हूँ। Okay, so lesson 1 The Portrait of a Lady Khushwant Singh, इनकी जो, अ, लाइफ स्पैन है वो 1915 टू 2014 है। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं। Answer the following questions in not more than 30 words each. 30 word से, अ, ज़्यादा नहीं देना है। How did the narrator's grandfather appear in the portrait? जो नैरेटर्स के जो स्टोरी टेलर हैं उनके बाबा जी किस तरह से पोर्ट्रेट में दिख रहे हैं, कैसे लग रहे हैं, ऐसा पूछा गया question. The narrator's grandfather appeared at least 100 years old man. वो पोर्ट्रेट देख करके लगभग, अ, कम से कम 100 साल के लग रहे हैं। हु वोर अ टर्बन, एक पगड़ी पहनी हुई है, एंड लूज फिटिंग क्लॉथ्स, उनके कपड़े ढीले ढाले हैं। He had long and white beard, उनकी जो है एक लंबी और, अ, लंबी और जो है सफ़ेद दाढ़ियाँ हैं। And he looked as if he could have many grandchildren, और वो ऐसे दिख रहे हैं जैसे उनके पास ढेर सारे जो है उनके grandson and granddaughter हों। ऐसा आपने लेसन में पढ़ा भी होगा कि उनको देख करके ऐसा नहीं लगता कि उनकी कभी वाइफ रही होंगी, बस केवल यही लगता है कि वो उनके ढेर सारे जो है उनके नातिन और नाती होंगे, ऐसा इसमें, अ, लिखा गया है। Okay, describe the happiest half hour, hour of the day for the grandmother. जो ग्रैंड मदर हैं, दादी जी हैं, उनका जो happiest half hour of the day है उसको यहाँ पे पूछा गया है। The happiest, आप जानते हैं कि वो जब चिड़ियों को फीड कराती थी वही उनका हैप्पीएस्ट हुआ करता था। Half hour of the day for the grandmother was nothing else, कुछ और नहीं बल्कि but she used to sit in the veranda, वो वेरांडा में जो है बैठा करती थी, breaking the bread into little bits, रोटी के छोटे छोटे टुकड़े करके, टू फीड द स्पैरोज, और वह लिटिल बर्ड्स जो थी उनको जो है फीड कराती थी। इसको इस तरह से आंसर करेंगे। Question number 3, how did the narrator and grandmother become good friends? कैसे वे दोनों जो है, आ, एक अच्छे फ्रेंड्स होते हैं। तो आपने पढ़ा होगा स्टोरी में, आपने ये पढ़ा है कि जब उनके, आ, नैरेटर के पेरेंट्स उन्हें छोड़ करके सिटी में चले जाते हैं तो वो अपनी दादी माँ के साथ रहते हैं। दादी माँ उनको जगाती हैं, स्कूल के लिए रेडी करती हैं, उन्हें ढेर सारे जो है, अ, प्रेयर रिसाइट करके सुनाती हैं ताकि वो, अ, याद कर सके। फिर उन्हें स्कूल ले जाती हैं, साथ में वो भी स्कूल जाती हैं, वो स्क्रिप्चर्स रीड करती हैं, फिर वापस आती हैं, कुत्तों को ढेर सारा जो है वो चपातीज रहती थी, स्टिल चपातीज, उन्हें वह तोड़ तोड़ के फेंकती थी और इस तरह से वो लोग साथ साथ पूरा दिन रहते थे और वो इस तरह से एक अच्छे फ्रेंड थे। The narrator and grandmother become good friends because she used to wake him up in the morning, क्योंकि वो सुबह सुबह उठाती थी, and get him ready for school, और उन्हें स्कूल के लिए रेडी करती थी। When his parents left him with her, जब उनके माता पिता उन्हें दादी माँ के साथ छोड़ के चले गए थे। ऐसा मैंने स्टोरी को बता दिया। ऐसा हम क्वेश्चन सारी चीज़ों को नहीं लिख सकते हैं क्योंकि वर्ड्स लिमिट है, लेकिन हमें थोड़ी सी स्टोरी को जो है रेफरेंस कर ही लेना चाहिए। Why could the grandmother not walk straight? क्यों वह सीधे नहीं चलती थी? The grandmother was old and slightly bent. वो देखो ओल्ड थी और जब हमारी ओल्ड एज होती है तो हमारे शरीर धीरे धीरे बेंड होने लगती है। कुछ ऐसा ही उनके साथ भी था। That was why she could not straight. इसीलिए वह जो है she was that was why she could not walk straight. यहाँ पे वॉक होगा। How did the grandmother spend her time when the narrator went to the university? वह अपने टाइम को कैसे जो है स्पेंड करती हैं जब वो नैरेटर जो राइटर है Khushwant Singh यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर लेते हैं। When the narrator went to the university, जब जाते हैं, the common link of friendship was snapped, वो टूट जाता है। दोनों लोग काफ़ी टाइम बाद ये लोग मिलते हैं, इसलिए जो है ढेर सारे इनके बीच में जो है वो रिलेशनशिप नहीं रह जाती है जो गांव में रहती है। She spent her time on spinning wheel, वो जो चरखा काटने वाली व्हील है उस, उसके साथ समय बिताती हैं, रिसाइटिंग प्रेयर्स और प्रेयर को रिसाइट करती हैं। और most important thing, in the afternoon she threw small bits of bread to the little birds, और वो बरामदे में बैठ करके फिर छोटे छोटे टुकड़े करके रोटियों का वो उन बर्ड्स को खिलाती थी जो उनके आसपास सौ की संख्या में रहती थी। कुछ उनके पैर पे बैठती थी, कुछ शोल्डर पे बैठती थी, वो ढेर सारी जो है उनके साथ फैमिलियर हो गई थी। They were become friends with her. Okay, question number four में could not straight जो है इसके बीच में वॉक होगा, मैंने इसको ऐड कर दिया है। तो इस तरह से आप इसे शॉर्ट आंसर्स को अपनी कॉपी में लिख सकते हैं, अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट लॉन्ग आंसर्स की वीडियोस पढ़ेंगे। Thank you for watching.